दोस्तों आज बहुत ही चटपटी और झटपट रेसिपी लेके आया हूँ आलू की। एकदम crispy बनेगी और बच्चों को ना सच में बहुत पसंद आएगी। अगर आपके बच्चे मसाला वगैरह खाना पसंद नहीं करते या आपको, आप उनको मसाले नहीं देना पसंद करते तो ये रेसिपी ज़रूर दीजिएगा। बहुत crispy बनती है, बहुत अच्छी बनती है, बच्चे खुश हो जाएंगे, बड़े तो चाव से खाएंगे ही, बट बच्चे तो खुश हो जाएंगे। तो चलिए, और बहुत छोटी रेसिपी है, ब-, ज़्यादा, अ, टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का, झट से बन जाएगी। तो चलिए बनाते हैं। ये देखिए आपके सामने मैंने तीन बॉयल आलू ले लिए हैं, ठीक है। इन्हें आपको, अ, किसी स्पून, वो जो कांटे वाला स्पून आता है ना, उससे मैश करना है, या अच्छे से वो कद्दूकस आता है ना, उससे कद्दूकस करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन इसमें गुठलियाँ जो हैं वो बिल्कुल भी ना के बराबर होनी चाहिए, बस इस बात का ख्याल रखना है। तो ये मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब इसमें कॉर्नफ्लावर डालना है। अब अगर आपने 200 ग्राम, अ, आलू लिए हैं, बॉयल आलू, तो 100 ग्राम आपको कॉर्नफ्लावर डालना है। कम ज़्यादा हो सकता है, वो मैं आगे आगे बताऊंगा। कुटी हुई काली मिर्च एक चम्मच डाल दी है मैंने, थोड़ा चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देना है आपको, साथ ही साथ आपको नमक डाल देना है, और इसमें मसाले के नाम पे कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम आटा गूंदेंगे। अब जैसा कि मैंने बोला कि कॉर्नफ्लावर की जो, अ, क्वांटिटी फिक्स नहीं है, हाँ एक चम्मच ऑयल डाल दीजिएगा और उसके बाद आपको इसे मिलाना है। कॉर्नफ्लावर की क्वांटिटी फिक्स नहीं है, बस सिंपली इसका डो बन जाना चाहिए, ठीक है। अब आपके हाथ में जब ये चिपकने लगे तो हाथ को वॉश कर लीजिएगा। और ये देखिए मैंने डो एक तैयार कर लिया है, एक सॉफ्ट सा डो तैयार हो जाएगा, थोड़ा सा चिपचिपा होगा, बट हाथों में ऑयल लगा लीजिएगा। इसे कोई ढकने की ज़रूरत नहीं है, हाथ को साफ कीजिए, ऑयल लगाइए फिर से, और फिर आपको एक छोटी सी लोई लेनी है। याद रखिएगा जितनी आप लोई लेंगे ना वो फूल के बड़ी सी हो जाएगी। तो ऐसे गोल गोल करना है, थोड़ा प्रेस कर देना है, प्रेस कर देंगे फिर भी ये गोल बनेगी क्योंकि ये फूल जाएगी, ठीक है। ऐसे ही आपको सारे प्रिपेयर कर लेने हैं। एक बार ये सारे लड्डू बन जाए तो अब आपको क्या करना है, ऑयल है ना मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं, लो मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है। एक एक करके बॉल्स इसमें डाल देने हैं जितने आते हैं आपके पैन में या कढ़ाई में। आप इसे अलट पलट के पकाते रहिएगा। इसके ऊपर ना धीरे धीरे ना आपको दिखेगा कि कलर आना शुरू हो जाएगा और ये हल्की होनी शुरू हो जाएगी और ये बबल्स भी बहुत कम हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब हमारे जो बॉल्स हैं वो crispy हो चुके हैं और कलर भी देखिए थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें से निकाल लेंगे। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो बाकी के भी आपको ऐसे फ्राई कर लेंगे। इसकी क्रिस्पीनेस सुन लीजिए, बहुत अच्छी रेसिपी है, बच्चों को बहुत पसंद आएगी, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ज़्यादा देर की मतलब, अ, 10 से 15 मिनट में बन के तैयार होती है। ज़रूर बताइएगा कैसी बनी आपकी ये recipe. Thank you so much.